नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सोनू और आज का जो हमारा वीडियो है इसमें हम computer की फुल फॉर्म, इसकी डेफिनेशन और इससे जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न इस वीडियो में देखेंगे जो कि competitive exams में सबसे ज़्यादा बार पूछे जाते हैं। सबसे पहले है computer की फुल फॉर्म। Computer की वैसे तो कोई भी ऑफिशियल फुल फॉर्म नहीं है, फिर भी लोगों ने स्लैंग वर्ड्स का यूज़ करके इसकी कुछ डेफिनेशन बना दी है, इसकी कुछ फुल फॉर्म्स बना रखी हैं। तो यहाँ पर तीन ऑप्शंस दिए गए हैं और ये तीनों की तीनों इसकी फुल फॉर्म है जो कि साधारण भाषा में नॉर्मली यूज़ होती हैं, लेकिन ये ऑफिशियल इनकी फुल फॉर्म नहीं है। इनसे सिर्फ computer के बारे में जानकारी मिलती है कि computer क्या है और इसका यूज़ कहाँ पर होता है। तो सबसे पहले है commonly operated machine particularly used in technical and educational research. ठीक है, ये एक ऑपरेटेड मशीन है जिसका पर्टिकुलरली विशेष तौर से यूज़ होता है टेक्निकल और एजुकेशनल रिसर्च में। तो इसका मतलब, और दूसरी जो फुल फॉर्म है common operating machine purposely used for technological educational and research, इन दोनों का मीनिंग सेम है। तीसरी फुल फॉर्म है common operating machine purposely used for technological and educational research. तो ये तीनों जो लाइनें आप देख रहे हैं, इसकी फुल फॉर्म्स देख रहे हैं, इन तीनों को लिखने का तरीका अलग-अलग है, लेकिन इनका मतलब एक ही है। अब देख लेते हैं computer की definition. What is computer? Computer क्या है? Computer आप सब जानते हैं एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसका इस्तेमाल डेटा को मैनिपुलेट करने के लिए किया जाता है, यानी कि ये डेटा को प्रोसेस करता है और उसे इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करता है। It has the ability to store, retrieve and process data. इसके अंदर अक्षमता होती है डेटा को स्टोर करने की, उसको रिट्रीव यानी कि उसको जहाँ पर डेटा स्टोर है वहाँ पर से लेकर के आने की और उसको प्रोसेस करने की। उसके बाद यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न दिए गए हैं जो कि सबसे ज़्यादा बार competitive exams में पूछे जाते हैं। प्रश्न है who is the mother of computer? Computer की मदर किसे कहा जाता है? तो इसका उत्तर है लेडी एडा लवलेस। यहाँ पर लेडी नहीं लिखा हुआ है, लेकिन एग्जाम्स में कई बार ऑप्शन में लेडी एडा लवलेस लिखा होता है। चौथा प्रश्न है brain of computer is called. Computer का दिमाग किसे कहते हैं? तो इस प्रश्न का सही उत्तर है सीपीयू। सीपीयू यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये डेटा को इनपुट लेता है और उसको प्रोसेस करके इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करता है। ये सारा का सारा काम कैलकुलेशन के तौर पर करता है।
अगर आप किसी competitive exams की तैयारी कर रहे हैं और अभी तक आपको computer की बेस्ट बुक नहीं मिली है तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं एक ऐसी E-Book जिसको पढ़ने के बाद आप किसी भी एग्जाम में आने वाले computer के सभी प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हो। अब तक हजारों स्टूडेंट्स इस E-Book का फायदा उठा चुके हैं। ये E-Book कवर करती है SSC, CGL, CHSL, railway, bank, DRDO, IT, copper training officer, data entry operator और अन्य सभी जनरल competitive exams को, क्योंकि इस E-Book में आपको मिलता है सेवन थाउजेंड प्लस क्वेश्चन का कलेक्शन जो कि पुराने competitive exams के Question पेपर से लिए गए हैं। इसमें सभी प्रश्नों को टॉपिक वाइज दिया गया है। पूरे इंटरनेट पर आपको किसी भी अन्य बुक में इतने सारे टॉपिक्स एक साथ देखने को नहीं मिलेंगे। इस E-Book से आप कम समय में अच्छी तैयारी कर सकते हो। तो देर किस बात की है, अभी चाहिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पाइए इस E-Book को बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस में और निश्चित कीजिए अपनी सफलता को।
अगला प्रश्न है what are the types of computer? Computer के प्रकार कौन-कौन से हैं? तो computer मुख्य तौर पर चार तरह के होते हैं। सुपर computer जो कि सबसे फास्ट होते हैं और सबसे बड़े होते हैं। Main frame computer, main frame computer जो है ज़्यादातर सर्वर के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं।
जैसे कि जितने भी बैंक हैं, आपने देखा होगा हर एक बैंक, आप किसी भी बैंक में जाओ या किसी भी एटीएम में जाओ, वहाँ से आप अपने बैंक के पैसे निकाल सकते हो। तो आपका जो डेटा है वो अलग-अलग कंप्यूटर्स को जो है जोड़ करके एक सर्वर में इकट्ठा किया गया है। तो मेन फ्रेम computer क्या होता है, मेनली एक बड़े computer होते हैं जो बहुत बड़ा डेटा जो लोगों का स्टोर करते हैं और ये क्या करते हैं, ये लाइव यानी कि रियल टाइम में जो है प्रोसेसिंग करते हैं। तो जितने भी बैंक होते हैं वो अपने कस्टमर जो होते हैं, उनके ग्राहक होते हैं, उनका डेटा जो है अपने सर्वर में स्टोर करते हैं और वो मेनली मेन फ्रेम computer का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है मिनी computer. मिनी computer ज़्यादातर हॉस्पिटल्स में यूज़ किए जाते हैं। जो हॉस्पिटल्स में बड़ी-बड़ी मशीनें होती हैं जो कि पेशेंट्स के लिए यूज़ की जाती हैं, ज़्यादा कैलकुलेशन करती हैं, वो सब मिन-, मिनी कंप्यूटर्स के अंतर्गत आती हैं। इसके बाद नेक्स्ट है माइक्रो computer. माइक्रो computer आप अपने घर में जो डेस्कटॉप computer यूज़ करते हैं, इसके अलावा जो लैपटॉप वगैरह है जो हम पर्सनली यूज़ करते हैं, उन्हें हम माइक्रो computer कहते हैं। ठीक है, तो इसके कई बार एग्जाम में एक और सवाल आता है कि जो हम पर्सनली हमारा जो computer होता है, पीसी है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम माइक्रो computer भी कहते हैं। नेक्स्ट Question है scientific name of computer. Computer का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो वैज्ञानिक नाम है सिलिकोसेफियंस, तो जो कि आप आंसर में देख सकते हैं। सातवां प्रश्न है who is known as the father of computer. Computer का पिता किसे कहा जाता है? सबसे ज़्यादा बार पूछे जाने वाला सवाल है। तो सही उत्तर है चार्ल्स बेबेज, जो कि ऑप्शन में दिया गया है। आठवां प्रश्न है what is the name of first computer virus. दुनिया का पहला जो computer वायरस था वो कौन सा था? वो है था ब्रेन। ये एक बूट सेक्टर वायरस था, यानी कि फ्लॉपी डिस्क के अंदर जो डेटा स्टोर होता था ये उसे इफेक्ट करता था। नौवां प्रश्न है the basic architecture of computer was developed by. Computer का जो आर्किटेक्चर है, computer का जो ढांचा है, वह सबसे पहले किसने डेवलप किया था? तो वह किया था जॉन वॉन न्यूमैन ने, जो कि ऑप्शन ए यहाँ पे आपका बिल्कुल सही है। दसवां प्रश्न है first generation of computer was based on which technology. तो पहली पीढ़ी के जो computer थे वह किस टेक्नोलॉजी पे आधारित थे? वो थे वैक्यूम ट्यूब्स पर आधारित, जो कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका सही है। जो एनियाक computer था, जो कि पहली पीढ़ी का computer था, उसमें लगभग 18,000 वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल किया जाता था, इसीलिए वह बहुत ज़्यादा गर्मी पैदा करता था और उसका आकार एक कमरे के बराबर था। ग्यारहवां प्रश्न है who invented the super computer. तो सुपर computer जो है उसका आविष्कार किसने किया था? सुपर computer का आविष्कार किया था सीमूर क्रे नाम के व्यक्ति ने, जो कि ऑप्शन डी यहाँ पे आपका सही है। और क्रे वन जो था, जो इस व्यक्ति का जो नाम है, इसी के नाम पर जो है सुपर computer का नाम रखा गया था क्रे वन। क्रे वन दुनिया का पहला सुपर computer था। ये भी सवाल आपके एग्जाम में पूछा जाता है। बारहवां प्रश्न है dash is the high speed memory used in the computer. तो computer के अंदर इस्तेमाल होने वाली सबसे फास्ट मेमोरी कौन सी है? सबसे फास्ट मेमोरी होती है कैश मेमोरी, जो कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल सही है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा आज का वीडियो कंप्लीट। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।